तो दोस्तों Samsung जल्दी ही Galaxy Note 22 Ultra को launch करने वाला है तो दोस्तों ये वीडियो concept and prediction पर based है तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों start कर लेते हैं इस smartphone की design से तो यहाँ पर आपको back side पर glass back देखने को मिलेगा और ये phone जो है वो different color में आपको available देखने को मिलता है और यहाँ पर दोस्तों आपको back side पर triple rear camera मिलेगा और वहीं LED flash का support है और आपको side में 2 inch का mini display मिलेगा जो काम आप main display पर करते हो वो same काम आप इस छोटी display पर भी कर सकते हो और नीचे के तरब आपको samsung का bending मिल जाता है और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की display की तो यहाँ पर दोस्तों आपको 6.9 inch का OLED पेनल दिया गया है तो दोस्तों यह samsung का खुद का display है तो दोस्तों आपको पता है इन डिस्पले, ultrasonic, fingerprint sensor का support मिल जाएगा तो इन डिस्पले जो है वो यहाँ पर काफी आपको एक रूट देखने को मिलता है और दोस्तों बात कर लेते हैं स्मार्टफोन जे केमरा के बारे में तो दोस्तों केमरा के बारे में बताने से पहले दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल एकन पर क्लिक करके और से लेक कर लिजेगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको 200MP का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है यहाँ पर दोस्तों सेमसेम का अपकमिंग सेंसर का यूज किया गया है यानि इस फोन से आप 8K रिकोडिंग कर सकते है और साथ ही में यहाँ पर आप 120 एक जूम भी कर सकते है बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के फ्रंट केमरे की तो दोस्तों यह पहली बार होगा कि आपको सेमसेम के फोन में अंडर डिस्पले केमरा टेकनलोजी का इस्तमाल किया गया है यानि जो आपको में केमरा मिलता है वो यहाँ पर आपको मिलता है 64 मेगा पिक्सल का इससे आप 4K रिकोडिंग कर सकते हैं और फेस ब्यूट्य और पोट्रेट शोट भी ले सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आपको Ace Pen देखने को मिल जाता है तो दोस्तों यहाँ पर कुछ और चीज़ी भी एड़ की गई है Ace Pen के अंडर इससे आप सिगनेचर कर सकते हैं और जरूत किसाब से जो भी काम है वो कर सकते हैं और Ace Pen के अंडर आपको केमरा मिलता है जो कि दोस्तो 12 Megapixel का है इससे आप फोटो और वीडियो भी capture कर सकते हैं और दोस्तो बात का लेते हैं स्मार्टफोन के OSN Performance के बारे में तो दोस्तो यहाँ पर आपको Qualcomm की तरब से Snapdragon का 8Tiple वाला processor मिलेगा जो कि 5G को support करता है और यह processor 5 Nanometer अपर काम करता है और यहाँ पर जो Graphic Card का यूज किया गया है वो Android Note 660 का यूज किया गया है तो यहाँ पर आप PUBG, Free Fire, Call of Duty और High Graphics वाले गेम को अच्छे से यूज कर सकते हो और दोस्तो यह phone जो है वो Android 12 के साथ आता है और यहाँ पर आपको 2 RAM variant में अवेलेवन मिलेगा स्मार्टफोन 8GB और 12GB के साथ जिसे आप 1 TB तक expand कर सकते है यानि dedicated slot का support दिया गया है इस phone में आपको बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की battery life के बारे में तो यहाँ पर आपको 5000 image का battery मिलेगा और साथ ही में 120W का fast charging का support भी दिया गया है और 50W का आपको wireless charging का support भी मिल जाता है इस phone में बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की launch rate के बारे में तो दोस्तो बता जा रहा है कि आपको यह 2022 में मिलेगा जुलाई के महीने में और बात कर लेते हैं pricing की तो दोस्तो बता जा रहा है कि यहां पर आपको back side पर भी आपको एक display मिल जाती है बाकी phone का look, camera और display जो काफी बढ़िया है और advanced technology अगर आपको चाहिए तो definitely आप smartphone के देख सकते हैं तो दोस्तो आप comment करके बताए आपको video कैसी लगी जो भी आपके राईवों comment मता सकते हैं वीडियो अच्छे लगने पर like कर दिजेगा, जाले जाले वर्टस पर facebook पर share किजेगा और चैनल पर नए हो जो subscribe कर दिजेगा और बेर आइकन पर click करके उसलिए कर लिजेगा और आप मुझे Instagram पर भी contact कर सकते हैं तो description में दीगी link पर आप click करके आप मुझे contact कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों, जय हिन, जय भरत, बंदे मातन दोस्तों